Hello friends, my name is Abhishek and आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं France abolishes monarchy and become a republic. French Revolution का ये टॉपिक नंबर थ्री है। इसके पहले हम लोग क्या देख चुके हैं, French society during late eighteen century, और फिर हम लोगों ने क्या देखा, आउटब्रेक ऑफ द रेवोल्यूशन। उसमें फ्रांस को क्या बना लिया, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, मतलब लुइस सिक्सटीन भाई साहब अभी भी हैं, बट उनकी पावर्स चेक होंगी किससे, कॉन्स्टिट्यूशन से। ओके, अब आज हम लोग करने जा रहे हैं फ्रांस एबॉलिशेस मोनार्की। अब ये खत्म हो जाएगा, मोनार्की जो है वो अब खत्म होगा और क्या बनेगा, फ्रांस रिपब्लिक। रिपब्लिक का मतलब होता है कि जहाँ का फर्स्ट पर्सन उस नेशन का, उस स्टेट का फर्स्ट, फर्स्ट पर्सन वो किसी डायनेस्टी से बिलोंग नहीं करेगा, वो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड पर्सन होगा। ठीक है, तो France abolishes monarchy becomes a republic. अब इसको समझते हैं ये सब हुआ क्यों भाई, जब ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन गया फ्रांस, तो ये सब होने की क्या जरूरत थी, अब रिपब्लिक बनाने की क्या जरूरत थी, क्या लुइस सिक्सटीन ने कुछ किया? आ, तो इन सारी चीज़ों को समझते हैं। तो सबसे पहले लुइस सिक्सटीन क्या किया इन्होंने, सीक्रेट नेगोशिएशन में चले गए किंग ऑफ प्रूसिया के साथ। किंग ऑफ प्रूसिया के साथ ये सीक्रेट नेगोशिएशन में किसके अगेंस्ट में, नेशनल असेंबली के अगेंस्ट में। वो नेशनल, नेशनल असेंबली जो कि किसने, उसने कॉन्स्टिट्यूशन को फॉर्म किया था और मोनार्क के पावर को क्या किया था, लिमिटेड किया था। अब दिमाग में ये आएगा ये भाई साहब जो हैं किंग ऑफ प्रसिया, ये इनके सपोर्ट में क्यों है नेशनल असेंबली के अगेंस्ट में लड़ने के लिए? तो इसका रीज़न है बच्चों नेक्स्ट पॉइंट में क्या, कि जो फ्रांस के अगल बगल की कंट्रीज थी, जैसे ऑस्ट्रिया है, प्रूसिया है, जर्मन कन्फेडरेशन है। जर्मन कन्फेडरेशन अभी नहीं बना है, लेकिन छोटे-छोटे स्टेट तो वहाँ पे भी हैं। उसके बाद डेनिश रीजन है। तो यहाँ पे बहुत पूरे यूरोप पे ही कोई ना कोई रूल कर रहा था, कोई ना कोई मोनार्क था। तो वो फ्रांस में जो इंसिडेंट चेंज हो रहे थे उससे वो लोग भी डरे हुए थे कि वो जो वहाँ पे हो रहा है वो हमारे यहाँ भी ना होने लगे। तो वो पूरा सपोर्ट कर रहे थे किसका, लुइस सिक्सटीन का। तो ये क्या है, rulers of other neighbouring countries were worried, worried थे, इसीलिए किसका सपोर्ट कर रहे थे, लुइस सिक्सटीन का। उसमें से एक थे किंग ऑफ प्रूसिया। अब नेशनल असेंबली को ये बात पता चल गई, तो नेशनल असेंबली ने क्या दिमाग लगाया, उन्होंने क्या किया कि अप्रैल नाइन सेवनटीन नाइंटी टू में पहले ही, मतलब अभी प्रूसिया और लुइस सिक्सटीन मिलकर के कुछ करते, इनको खत्म करने के लिए नेशनल असेंबली को पहले ही वॉर डिक्लेयर कर दिया। किसके अगेंस्ट में, प्रसिया एंड ऑस्ट्रिया के अगेंस्ट में। लो भाई साहब, आप अभी जाके उनसे मिल के हमारे ऊपर अटैक करेंगे, उससे पहले हम ही आपसे जो है कि लड़ाई कर लेते हैं, आप क्या सीक्रेट नेगोशिएशन अब उनसे करोगे। अब यहाँ पे ये सबको पता चल गया कि लुइस सिक्सटीन जो है वो नेशनल असेंबली को ख़त्म करना चाह रहे हैं और नेशनल असेंबली ने पहले ही वॉर डिक्लेयर कर दिया। पूरे फ्रांस में एक अगेंस्ट द मोनार्क माहौल फिर से बन गया। लाखों की, हज़ारों की संख्या में वॉलंटियर जो है वो आर्मी को ज्वाइन करने लगे और ज्वाइन द आर्मी. मतलब किससे लड़ना है? प्रूसिया, ऑस्ट्रिया से लड़ना है, प्रूसिया से लड़ना है। और पेट्रियाटिक सॉन्ग जो है वो गाए जाने लगे, उसमें से एक मार्सास जो है वो बहुत फेमस हुआ, रॉगेट डी लेस्ली इन्होंने कंपोज किया था इसको। आगे जाकर के ये नेशनल एंथम भी बना फ्रांस का। तो ये पूरा माहौल बन गया फ्रांस में। अब क्या हुआ, आदमी जो है वो आर्मी ज्वाइन करने लगे और वो कहाँ जाने लगे, बाहर जाने लगे। मैन अवे फाइटिंग। घरों में कौन बचा? वुमेन, औरतें बच गए बेचारे। अब इनके हाथ में आ गया पूरी फैमिली का देखभाल। आदमी तो जो है कि वो वॉर में चले गए, आर्मी में चले गए। When men away fighting, women क्या करे, ये अपना जो है कि परिवार का देख रेख करने लगी, काम करने के लिए घरों से बाहर निकल लगे। Did women have a revolution, just इसके बाद वाला टॉपिक है, टॉपिक नंबर फोर, उसमें अच्छे से देखेंगे कि वुमेन ने कैसे पार्टिसिपेट किया रेवोल्यूशन में। देन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1791 क्या था, आप लोगों को याद करिए, जो 1791 का कॉन्स्टिट्यूशन था उसने जो है रिचर सेक्शन कोई वोटिंग राइट दिया था। वहाँ पे दो प्रॉब्लम, वोटिंग राइट क्या हुआ था, 25 की एज के ऊपर, 25 की एज के ऊपर मेन लोगों को मिला, वो भी जो थ्री डेज के वेज के बराबर क्या दे रहे थे, टैक्स दे रहे थे, याद है ना ये। और उसके बाद जो नेशनल असेंबली फॉर्म हुई या जो इलेक्टोरल फॉर्म हुआ उसमें भी अपर सोसाइटी के ही लोग थे, मतलब थर्ड स्टेट के रिच लोग ही थे, उसमें गरीब के लिए कोई जगह नहीं है, या नीचे के लोगों के लिए जो थोड़ा बहुत टैक्स पे कर रहे हैं उनके लिए कोई जगह नहीं थी। इसका मतलब constitution of 1791 91 give political right only to the richer section of society. हमें पता है, हम लोगों ने टॉपिक नंबर वन टू में ये सारी चीज़ें देख ली हैं कि अगर पॉलिटिकल राइट मिला भी तो कुछ तबके के लोगों को मिला। कितने, 28 मिलियन पॉपुलेशन थी टोटल, 28 में 28 मिलियन में सिर्फ जो है 4 मिलियन लोगों को वोटिंग राइट मिला, कितना कम था। फिर क्या हुआ, पॉलिटिकल क्लब जो है वहाँ पे वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सेंटर बन गए अगेंस्ट लड़ने के लिए किसके, आ, इस रिजीम के, ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की लुइस 16 के अगेंस्ट में लड़ने के लिए। Political club became an important rallying point, the most successful of this was Jacobin. ये जो पॉलिटिकल क्लब था यही आगे रूल करेगा जब फ्रांस जो है रिपब्लिक बन जाएगा। इस जैकोबियन को याद रखिएगा। कौन था जैकोबियन में? लेस प्रॉस्परस सोसाइटी के लोग थे। The members of Jacobin club included small shopkeepers, हाँ छोटे दुकानदार, उसके बाद शू मेकर, वॉच मेकर, As well as servant and daily wage worker. ये मतलब लेस प्रॉस्परस, इनको क्या बोलते हैं, लेस प्रॉस्परस सेक्शन जो सोसाइटी का था वो जैकोबियंस के मेंबर बने ये लोग। और इनके लीडर बने मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर। ये नाम याद रखना बच्चों, इन्हीं का आएगा रेन ऑफ टेरर। इसी टॉपिक में, टॉपिक नंबर थ्री में क्या आएगा, reign of terror, Maximilien Robespierre. Jacobin decided to start wearing long strip trousers. Long strip trouser मतलब एकदम पैर के पास तक के ट्राउजर पहनना स्टार्ट कर दिया। क्यों? उसके पहले जो नोबल्स थे, जो इनको, जिनको एक्सप्लॉइट कर रहे थे, वो नी ब्रिचेस पहनते थे। हमारे इंडिया में उसको बूट बोलते हैं, घुटने के नीचे तक जो जूते रहते हैं उनको। तो इन्होंने एक नया तरह का ड्रेस ला करके क्या मैसेज दिया कि अब हम लोग उनके अगेंस्ट में नहीं है, सॉरी उनके अंडर में नहीं है, और क्या है कि उनसे अलग है। अब इनका खुद, इनका रूल खत्म। जैसे अगर ये भी नी ब्रिचेस पहनना स्टार्ट कर देते तो क्या मैसेज आता कि ये खुद नोबल बनना चाह रहे हैं। तो इन्होंने मैसेज दिया नहीं, हम नोबल्स की तरह नहीं बनना चाह रहे, हम अलग हैं और ये अब हमारा जमाना है। So they decided to start wearing long strip trousers, इसको पहनने लगे। It was a way of proclaiming, क्या प्रोक्लेम कर रहे थे, the end of power hold by the knee breeches, means हो नोबल्स। नोबल जो है अब जो पावर होल्ड किए थे अब वो खत्म हो गए। अब इस तरह के कपड़े पहनेंगे जो कि जैकोबियंस हैं, अब इनका जमाना नहीं है। They known as saint culottes, इनको क्या बोला जाता था, सेंट कुलॉट्स। ये याद रखिएगा, सेंट कुलॉट किसको, जो किस विधा नी ब्रिचेस के कपड़े जूते पहन रहे हैं उसको नहीं पहन रहे, लॉन्ग ट्राउजर्स को पहन रहे हैं, मतलब एकदम आ, इस तरह से पैंट रहती है, आ, ऐसे करके पैंट रहती है एकदम नीचे पैर तक, ऐसे ये पतला रहता है यहाँ से। आजकल चला भी है इसी तरह का जीन्स, बेल बॉटम टाइप का नहीं होता है। हाँ, नीचे आते हुए क्या हो जाता है, थोड़ा सा नैरो हो जाता है। तो इस तरह का जो है कि इन लोगों ने ट्राउज़र पहनना स्टार्ट कर उसका फिगर आप बुक में देख भी सकते हैं। तो उसके बाद क्या हुआ, इन 1792, ये तो हो गया, ये ड्रेस के बारे में है, हाँ सेंट कुलाट्स के बारे में। सेंट कुलाट्स कपल का एक फ़ोटो भी बना हुआ है, एक इमेज भी बनी हुई है आपके बुक में। तो सेंट कुलाट कौन, जो कि लॉन्ग स्ट्रिप ट्राउज़र, ये डॉक यार्ड पे काम करने वाले लोग पहनते थे, वो पहनने लगे। और क्या प्रोक्लेम किया इन लोगों की, जो नी ब्रिचेस पहनते हैं, लॉन्ग बूट पहनते हैं, वो हम नहीं पहनेंगे, हम अलग हैं और अब इनके अंडर में नहीं है, अब जो एरा आ रहा है वो हमारा एरा आ रहा है। तो ये तो हो गई ड्रेस की बात। क्या हुआ, इन 1792 the Jacobin plan an insurrection. Insurrection का मतलब होता है रिवोल्ट। इन्होंने प्लान कर लिया, पूरा माहौल बन गया, आ, ये सबसे बड़े क्लब बन गए। अब इनका क्या पर्पस है, किंग को हटा देना। दो 1792 में एक इंसरेक्शन प्लान किया इन लोगों ने, means revolt, a type of revolt, राजा के खिलाफ द्रोह, इसको बोलते हैं रिवोल्ट।
On tenth of August they storm palace of Tuileries, जहाँ पे किंग रहते थे। Massacred the king guard and held the king himself as hostage for several hour. इनके, इनको उनके पूरे परिवार को बंधक बना लिया, कई घंटों तक जो है हॉस्टेज बना करके रखा गया। और, uh, फाइनली क्या हुआ, all man of 21 year and above got voting right. All man, एक चीज याद रखिएगा, यहाँ पे क्या लिखा हुआ, ऑल मैन। अब वो जो 3 वेज के बराबर, 3 डेज के वेज के बराबर टैक्स पे करने वाले लोग होंगे जो 25 की एज के पहले, तो पहले तो उस 25 को 21 कर दिया गया, 25 से क्या कर दिया गया 21, और वो जो वेज वाला, अ, टैक्स वाला सिस्टम था उसको भी हटा दिया गया, मतलब 21 की एज के सभी जो आदमी है उनको वोटिंग राइट मिल गया। वुमेन को अभी भी वोटिंग राइट नहीं मिला। फ्रांस में वुमेन को वोटिंग राइट कब फाइनली मिलेगा, 1946 में। तो ये था ड्रेस। और उसके बाद जो है अटैक, मतलब जैकोबियंस ने अब रिवोल्ट प्लान कर दिया और वो रिवोल्ट सक्सेसफुल रहा। उसके बाद जो है नेशनल असेंबली खत्म हो गई। अब क्या हुआ, अब नेशनल असेंबली बन गई कन्वेंशन। क्या बन गई, convention. And now France become republic. याद रखिएगा, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की से फ्रांस क्या बन गया, रिपब्लिक। मतलब जब कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की था तो क्या फॉर्म हुआ, स्टेट जनरल कन्वर्ट हो गया नेशनल असेंबली में। नेशनल असेंबली ने पावर को सीज कर लिया, पावर को सीज क्या कर लिया, एक कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया और मोनार्की पावर को लिमिट कर दिया। अब जो है क्या हुआ कि वो सीक्रेट नेगोशिएशन में चल गया और उसके बाद जैकोबियंस ने रिवोल्ट कर दिया और वो सक्सेसफुल भी रहा revolt. Now France become republic. And republic का क्या मतलब, मैंने एक बार बताया था, रिपब्लिक का मतलब होता है कि जो हेड ऑफ द स्टेट होंगे वो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड पर्सन होंगे, वो किसी डायनेस्टी किसी फैमिली से नहीं होंगे फर्स्ट पर्सन। तो वो अब फ्रांस क्या हो गया, republic. And national assembly converted in convention. तो ये हो गया फ्रांस एबॉलिशेस मोनार्की। फ्रांस में मोनार्की एबॉलिश हो गई, मतलब खत्म हो गई, एंड बिकम्स अ रिपब्लिक। अब क्या बन गए, रिपब्लिक बन गए। ऑन 21 सितंबर 1792, ये डेट याद रखना आप लोग, France abolish monarchy and declare France a republic. क्या फ्रांस को डिक्लेयर कर दिया, रिपब्लिक डिक्लेयर कर दिया, मतलब मोनार्की खत्म। ये डेट 21 सितंबर 1792। लुइस 16 है, इन पे, इन पे ट्रायल चला, ट्रेजन का ट्रायल चला। ट्रेजन का मतलब होता है देशद्रोह। ट्रे-, ट्रेजन की मीनिंग क्या होती है, देशद्रोह। देशद्रोह का केस चला, इनको क्या सजा मिली, क्या सेंटेंस टू डेथ, मौत की सजा मिली। भाई प्रूफ कर दिया ना कि ये प्रूसिया के साथ जा करके इन्होंने नेशनल असेंबली के अगेंस्ट में गए, देश के अगेंस्ट में गए, और क्या हुआ कि वो देशद्रोही बन गए, ट्रेजन हो गया, अ, ट्रेजन प्रूफ हो गया, देशद्रोह का मुकदमा उन पे प्रूफ हो गया। ऑन 21 जनवरी, मतलब लगभग 4-5 महीने बाद जब, अ, ये फ्रांस रिपब्लिक बना, अ, एग्जैक्टली हमको लग रहा है कि ये 5 महीने बाद की घटना है। 5 महीने बाद ही was executed publicly at the place de la Concorde. ये पेरिस में एक जगह पड़ती है, आज भी है, हाँ, यहाँ पे इनको पब्लिकली एग्जीक्यूट कर दिया गया और यही सेम चीज़ जो है इनकी वाइफ के साथ कर दी गई, मैरी के साथ। The France abolishes monarchy and become republic में नेक्स्ट टॉपिक जब हम लोग जो हम लोग पढ़ेंगे वो होगा reign of terror. Okay friends, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। Thank you, take care, good bye.